अब हमारे पास में एक और मेथट है कौन सा मैं काम कर रहा हूं डूश और रन पाइप शेक्शन आईपी रूट मैंने इसको एक स्टैटिक रूट दिया था यह वाला मैं इसको नो कर रहा हूं मैंने हटा दिया अब इसकी राउटिंग टेबल में कोई रूट नहीं है इसको 30.1.1.1 तक जाने का कोई रूट नहीं है तो मैं इसको दुबारा स्टैटिक रूट बता रहूं कैसे बताओगे आईपी रूट 30.1.1.0 255.255.255.0 एक्जिक इंटरफेस इथरनेट 1.0 एंड नेक्स्टोप एडरस इस थर्टी डोट 12.1.1.2 मैं दोनों का कॉंबिनेशन यूज़ कर रहा हूं इस पर इस बार हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं दोनों का कॉंबिनेशन बात आ रहे हैं समझ मैं बताने तो थे वही तो बताना है मैंने इसकी राउटिंग टेवल में 30.30 के नेट्वोक तक जाने के लिए यहां पर नेक्स्टोप एडरस भी दिखा रहा है और यहां पर एक्जिट इंटरफेस भी दिखा रहा है तो आप पैकेट फ्लोग के बारे में डिसकस करेंगे पैक इसने इस बार 30.1.1.1 को कॉम्मिनिकेट करना है सोर्स आइपी विल भी 30.1 एंट डिसनेशन आइपी विल भी 30.1 टेटिल वेल्यू अगरा वो तुम लोगों को पता ही है सोर्स मेक अटरस विल भी 1a एंट इसनेशन मेक अटरस विल भी 1b एक फ्रेम इंक्याप्सुलेट हुआ यह जो है लेर टू फटर के पास मियाँ सहले होगा लेर टू अटरस यहल्यू प्रिक वेल्ग कर के क्या कर लेगा लेर recursive lookup तो नहीं perform हुआ न इसको पता चल गया packet इस interface से क्या करने exit करने ठीक है तो packet इस interface से exit होगा पर exit करने से पहले इस packet में क्या होगी कुछ modification टेटिल में decrement कर देगा source macadres will be exit interface macadres and destination macadres will be अभी यहां पर यह चेक करेगा जो destination IPA वो मेरे same network में है different network में अब directly connected तो दिखा नहीं रहा था और 30 के network तक जाने के लिए IP इसके लिए क्या था gateway तो macadres किसका test करेगा 12.1.1.2 का तो अब यहां पर proxy आर्प की भी कोई करके रखेगा यह 4R के लिए और अगर इसने 30.1.1.2 को भी communicate करना है तो macadres किसका test करेगा gateway का 12B हमेशा कोई proxy नहीं लगेगी कोई recursive look up नहीं होगा दोनों प्रोब्लम यहां पर solve हो जाती है ना बात आ रही है समझ में किस को नहीं समझ में है बता दो बोलो हाँ यह यूज करेंगे कॉम्बिनेशन क्लियर है यह चीज़ हाँ जी प्रोब्लम है ना आर्वन की आर्टेबल में नमबर ओफ एंट्री कितनी आ रही थी और इस इंटरफेस पे कितनी सारी आर प्रिक्वेस्ट रिस्पोंस आ रहे थे है ना तो इस में जो हमारा आर्वन उस पर आर्ट रिक्वेस्ट वगारा नहीं हैंगे कॉम्बिनेशन अरे भाई मेरे अभी मैंने यह पूरी स्टोरी बताई थी अभी क्या बताई थी द्वारा सुन लो यार कल जो मैंने पढ़ाया था नेक्स्ट ओ पेड्रस वो घर से पढ़के आए थे नहीं पढ़ा अगर पढ़ा होता ना इसी बात नहीं करते हैं समझ में नहीं आ गया पढ़के आए थे पढ़के आए हो अब देखो अगर इस लैन यूजर ने इस लैन यूजर को कॉम्णिकेट करना है सोर्स आइपी क्या रहेगा डेस्टनेशन आइपी विल भी अज़र्स मैक अड्रस डेस्टनेशन मैक अड्रस राउटर देखेगा डेस्टनेशन आइपी क्या है 30.121 को packet बेजना है तो किस interface से packet एगजिट करने इस interface से packet क्या करेगा एगजिट पर एगजिट करने से पहले इस पैकेट में क्या होगी कुछ मोडिफिकेशन सोर्स आईपी वही रहेगा destination ip वही रहेगा detail value में क्या हो जाएगा decrement source mac address क्या रखेगा destination mac address क्या रखेगा वो देखेगा जो 30.1.1.1 जो है हो मेरे same network में है different network में same network में नहीं है यहाँ पर क्या पड़ा इसके लिए gateway अगर same network में नहीं है यह तो destination mac address किसका attach होता है gateway का न और इस network तक जाने के लिए यह IP क्या है gateway है तो mac address किसका attach होगा gateway का 12.1.1.2 का अगर इसकी ARP table में mac address पड़ा हुआ है 12.1.1.2 का तो fine अगर नहीं पड़ा हुआ तो एक आर्प request बेजेगा इसके लिए 12.1.1.2 के लिए और यह क्या करतेगा आर्प response देदेगा 12.1.1.2 अपना mac address देदेगा ना क्या 12B तो इसकी ARP table में एक entry आ जाएगी और यह mac address क्या attach कर देगा अब यहां पर और package interface पर क्या कर देगा forward layer 2 पर accept कर लेगा destination mac address इसी का है layer 3 open करेगा destination IP के है 30.1.1.1 routing table look up करेगा और आगे forwarding decision ले लेगा आगे बात समझ में और आगे इसने communicate करना है 30.1.1.2 को भी packet आएगा किसके बास में router के पास में layer 3 open करेगा destination IP के है 30.1.1.2 है 30.1.1.2 को data भीजना है तो इस interface से packet क्या करना है exit इस interface से packet एक्जिट करेगा बाट उस packet में कुछ modification करेगा ना source mac address 12a destination mac address विल भी वो देख़ेगा 30.1.1.2 मेरे same network में different network में 30.2 तक अगर जाना है तो यह IP के लिए क्या है gateway same network में नहीं है different network में और यह IP वहां समझ में तो आर्प कितनी बार जनेरेट होगी एक की बार किस के लिए gateway के लिए कि समझ में आगे बात न है इवन इवन मैं यहाँ और वन पे interface ethernet कौन सा था हूँ 1 by 0 मैंने बोला नो आईपी प्रोक्षी आर्प को मैंने इवन क्या कर दे है यहां से प्रोक्षी आर्प का कोई है नहीं केस यह different IP के लिए आर्प जनेरेट करी नहीं रहा डिफरेंट नेटवोक के लिए आर वन की ए और पी टेबल भी मैं ख्लियर कर दे तूं ख्लियर आप केस एं कोई 30.1 की एंट्री नहीं है Even proxy लगेगी नहीं यार proxy का कोई चक्कर ही नहीं है यहाँ पर 30 का network इस बार इस पर directly connected शोन नहीं कर रहा इस बार यह 30.1.1.1 के लिए ARP generate कर नहीं रहा है ARP किसके लिए generate कर रहा है gateway के लिए आगी बास समयँ है और जब आप कोई यहां पे routing protocol यूज कर रहे होते हो ना RIP EIGRP या OSPF तो जब इस router की routing table में 30 का network आता है ना तो दो चीजें दिखा रहा होगा आपको यहां पे जैसे RIP से आ रहा है कोई root अगर RIP से कोई root आ रहा है ना तो 30 का जब network दिखा रहा होगा ना यहां पे क्या दिखा रहा होगा R R stand for RIP 30 का network आ रहा है और यहां पे एक तो आ रहा होगा next of address इसका और एक आ रहा होगा exit interface यह वाला तो packet flow यही वाला रहेगा जो हमने last में discuss किया है चाहिए RIP यूज कर रहे हो चाहिए आप EIGRP यूज कर रहे हो चाहिए आप OSPF यूज कर रहे हो packet flow सेम रहेगा वही तो मैंने बताया अबी RIP EIGRP OSPF कोई भी routing protocol यूज कर रहे हो जब यह दोनों network इसकी routing table में आएंगे ना तो कैसे दिखा रहा होगा जैसे 30.1.1.0 24 exit interface is this next up address is this जब routing protocol discuss करेंगे तब आपको दिखा दूँगा वो matches तो तुम देखो के packet flow अगर इस तरह की entry है routing table में तो packet flow यही रहेगा same clear खटा दूँ इसको मैं ली रहेगा दूँगा जूँ को मैंदे दूँ है रहेगा तूँगा है करा दूब्स उुणाची धिन 2 черविंग रहेग dot है वार फांओे यह थभ्सयाओ को सक्सक्राइबों दोल्को है